बीस डिसम्बर से पहले केटरीना कैफ और विकी कौशल रखेंगे रिसेप्शन पाटी इसके बाद शुरू होगी टाइगर थ्री की शूटिक जैसे कि आप सब ये जानते ही होंगे कि राजिस्तान में केटरीना और विकी कौशल ने अपनी शादी कर ली है और ये शादी केटरीना और विकी ने अपने फैमिली मेंबर्स और कुछ दोस्तों के साथ सेलेब्रेट की थी कोरोणा के जलते ये बाकि लोगों को अपनी शादी में इन्वाइट नहीं कर पाए शादी के बाद ये दोनों ने हनिमून इंजॉई करने के लिह मालदीव जाने का प्लान बनाया पहले तो ये प्लान कैंसल कर दिया गया था लेकिन आखिर ये दोनों ने वहाँ ही अपना हनीमून एंजॉय किया और अब उनकी कई वीडियो सामने आई है जिसमें पाया गया है कि अब दोनों मालदीव से मुंबाई लोट आए है ये जोड़ी काफी खुबसूरत लग रही है और दर्शक उन्हें काफी अपना प्यार भी दे रही है मुंबाई लोटने के बाद अब दोनों एक बड़ी पार्टी रखते जा रही हैं और ये पार्टी होगी बॉलिवुड के नाम हाँ दोस्तों केटरीना और विकी कॉशल अब जल्द ही बॉलिवुड वालू के लिए एक ग्रांड रिसेप्शन पार्टी रखेंगे जिसमें बॉलिवुड की सभी बड़ी हस्तियां शामिल होगी आपको बता दे तो ये पार्टी 20 डिसमबर से पहले होगी क्योंकि 20 डिसमबर से केटरीना टाइगर 3 की शूटिंग में व्यस्त हो जाएंगी बताया जा रहा है कि 20 डिसमबर से सलमान खान और केटरीना की मोस्ट अवेटेट फिल्म टाइगर 3 की शूटिंग शुरू होने जा रही है ये पार्टी काफी भव्य होगी क्योंकि इसमें बहुत से सेलेब्रिटीज देखने को मिलेंगे इस पार्टी के लिए केटरीना ने इंविटेशन देना भी शुरू कर दिया है तो दोस्तों आपका क्या कहना है केटरीना और विकी कॉशल की एक ग्रांड रिसेप्शन पार्टी को लेकर वो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर जरूर बताएं